वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स ये केस है एक फीमेल पेशेंट का केस है। उसको भी वर्टाइगो का प्रॉब्लम है। ये काफ़ी दिनों से उसको वर्टाइगो चल रहा है। तो ये अपने हस्बैंड के साथ आती है। तो मैंने पूछा कि बोलो क्या दिक्कत हो रही है? बोले, सर, चक्कर आता है और सिर भारी रहता है। तो मैंने कहा, अभी तक क्या आपने उपाय किया इसके लिए? तो बोलती है कि कभी कभी जब चक्कर आता है तो दवा खा लेती हूँ। बाकी एक डॉक्टर को भी दिखाया था, पर ये चक्कर ठीक नहीं हो रहा परमानेंटली। तो मैंने बोला, और चक्कर के अलावा और कोई तकलीफ़? बोली, नहीं, सबसे ज़्यादा चक्कर ही होता है और घबराहट होती है, सिर भी भारी लगता है। तो समझ में नहीं आ रहा है क्यों हो रहा है। इवन दवाई भी खा ली तो ठीक नहीं हुआ। ठीक है तो मैंने पूछा कि और क्या होता है? तो बोलती है कि दर्द दर्द की वजह से घबराहट भी होती है, पीठ में भी दर्द होने लगता है, ठीक है। तो मैंने कहा और? तो बोलती है कि कम से कम तीन चार महीने में मैंने दो तीन डॉक्टर को भी दिखा दिया है, बट ये ठीक नहीं हो रहा है। रोज़ नई नई तकलीफ़ शुरू हो जाती है, समझ में नहीं आ रहा है क्यों ठीक नहीं हो रहा है। तो मैंने बोला कि बताओ ढंग से बताओ ज़रा होता क्या है। तो उसका हस्बैंड बोलता कि ये कभी बेचैनी हो, बोलती है कि बेचैनी है कि घबराहट है, ठीक है, लेटती है तो तुरंत उठ के बैठ जाती है, समझ में नहीं आ रहा है, कभी इधर दर्द होता है कभी उधर दर्द होता है, ठीक है। और मैंने कहा और? तो बोलती है कि समझ में नहीं आ रहा कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ, कभी तीन महीने हो गया है। तो मैंने कहा कोई टेंशन हुआ था क्या उसके पहले? तो बोलती है नहीं नहीं कोई चिंता नहीं थी। तो मैंने कहा इसको लेके मन में क्या दिमाग में आ रहा है? तो ये आपका पहला इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि बीमारी को लेके पेशेंट क्या सोच रहा है। तो पेशेंट ने बोला कि सारे इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर ने करा दिया, सारी टाइप की दवाइयाँ दे दी, डॉक्टर को लगता है कि गैस की वजह से हो रहा है तो गैस की दवाई दे दी, किसी को लग रहा है कि नींद नहीं आ रही तो नींद की दवाई दे दी, तो सब प्रकार की दवाइयाँ दे दी, समझ में नहीं आ रहा है ये ठीक भी नहीं हो रहा है। कोई आ, मैंने कहा नींद कैसी रहती है? तो बोलता है कि बोलती है कि नींद कम कम ही रहती है, ठीक है, जल्दी से उठ जाती हूँ मैं, कोई यदि थोड़ी सी आवाज़ हो तो जल्दी से मैं घबरा करके उठ जाती हूँ। तो मैंने पूछा कि ऐसा कब से चल रहा है आपको? तो बोले मुझे समझ में नहीं आ रहा कब से हो रहा है एग्जैक्टली, है ना, पर तीन चार महीने तो हो गया होगा। तो मैंने कहा कि इसको लेकर क्या टेंशन है? टेंशन यही है कि पता नहीं आ, आ, ये ठीक क्यों नहीं हो रहा है, कहीं अंदर ही अंदर कुछ और ना प्रॉब्लम बन जाए।
पर जाँच तो करा लिया, जाँच में कुछ आ नहीं रहा है। तो यही तो सबसे बड़ी टेंशन है कि जाँच में कुछ आ नहीं रहा है, आ नहीं रहा है, हो क्या रहा है मेरे साथ। तो मैंने कहा और कोई चिंता हो तो बता दो आप। तो बोलता है, बोलती है कि चिंता बस दूसरों की चिंता रहती है, बच्चों की चिंता रहती है कि कभी कुछ हो गया मेरे को, है ना, तो मेरे बच्चों को कौन देखेगा। तो मैंने कहा आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि आपको कुछ हो जाएगा? तो बोलती है कि मैंने दो तीन लोगों को देखा है मैंने आसपास पड़ोस में कि उनकी अचानक से डेथ हो गई, ठीक है। तो तब से मैं भी और घबराने लगी हूँ कि क्या ऐसा हो जाएगा तो फिर मेरा तो ठीक है, बट मेरे जो मेरे से जुड़े हुए लोग हैं उनका क्या होगा। तो मैंने कहा उनको जाने के वो, वो दो दो चार लोग जो एक्सपायर हो गए उनके जाने से आपके दिमाग में क्या असर हुआ, डर गए क्या आप, क्या चिंता हो गई आपको? तो बोली डरे नहीं, चिंता भी कुछ खास नहीं है, बट मैं वही सोचती हूँ कि यदि वो लोग एक्सपायर हो गए तो उनके बच्चों का क्या होगा, है ना। ऐसे मुझे भी अपने बारे में आता है कि मेरे मेरे को कुछ हो गया तो मेरे बच्चों का क्या होगा। मैंने कहा और? तो पेशेंट बोलता है बस यही चलता रहता है दिमाग में। तो मैंने कहा आपकी तकलीफ़ कब बढ़ती है? तो बोलती है जब मैं लेटती हूँ तो सबसे ज़्यादा बढ़ती है, जब मैं लेट जाती हूँ तो सबसे ज़्यादा बढ़ती है। मैंने कहा और? बोलती है कि, मैंने कहा और क्या दिमाग में आता है? तो बोलती है कि सबसे ज़्यादा तो आगे का ही क्या होता है, क्या होगा आगे, आगे चल के और क्या होगा, ये है ना। यदि जैसे मेरे को कुछ हो गया तो मेरे बच्चों को क्या होगा, सबसे ज़्यादा ये टेंशन रहता है। तो ये छोटा सा केस है, इस केस को समझते हैं, है ना। तो ऐसे बहुत सारी बहुत सारे केसेस आपको देखने को मिलेंगे। ये जो सिनेरियो रहता है पेशेंट के साथ, है ना। तो ये common remedies, common uncommon remedies भी कॉमन बन जाती है माइंड मेथड के साथ में। तो हम देखिए हमारे पास रूब्रिक्स क्या क्या हो सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा इसकी तकलीफ बढ़ती है लेटने में, ठीक है। तो बेचैन हो जाती है, जल्दी से उठ के बैठ जाती है। तो रेस्टलेसनेस, नर्वसनेस, लाइंग एग्रावेशन हमारे पास एक रूब्रिक है। और नींद में जल्दी से उठ जाती है, तो startled, starting startled sleep from, है ना। और कोई टच करे तो, जैसे उसका हस्बैंड सोते सोते उसके हस्बैंड ने उसको हाथ भी रख दिया, हाथ भी टच हो गया तो ये फट से उठ जाती है। तो ये है स्टार्टिंग स्टार्टल्ड स्लीप फ्रॉम। कई बार पेशेंट, कई तरीके के पेशेंट आपको बोलेंगे कि डॉक्टर साहब मेरी फटाक से नींद खुल जाती है यदि मैं कोई कोई हल्ला गुल्ला या आवाज़ हो ना तो झट से नींद खुल जाती है। तो ये है स्टार्टिंग स्टार्टल्ड स्लीप फ्रॉम। और इसका प्रॉब्लम है सबसे बड़ा कि तीन चार लोगों की डेथ हो गई, तो horrible things as stories affect him profoundly.
और at the misfortune of others, मतलब ये कि जो दूसरे लोग मर गए उनके बारे में, उनके बच्चों के बारे में भी सोचती है कि उनके बच्चों का क्या होगा। तो ये horrible thing, sad story affect her profoundly at the misfortune of others, दूसरों के बदकिस्मती, मतलब उनकी किस्मत ही खराब है और उनका आगे का क्या होगा, है ना। मतलब जिन, जिनके रिलेटिव एक्सपायर हो गए और उनके बच्चों का क्या होगा, तो उनके बारे में भी ये सोचती है। तो ये मतलब दूसरों के बारे में सोचने वाली रेमेडी है, ठीक है। अब ये बच अभी से इसको दिमाग में आ रहा है कि मेरे को कुछ हो गया तो बच्चों को क्या होगा, तो anxiety childrens about, impatience childrens about, और सबसे ज़्यादा कि ये ठीक क्यों नहीं हो रहा है, एंजाइटी इन द डार्क, ठीक है, ठीक है। और आगे कुछ हो जाएगा, fear will happen something in the future, ठीक है। आ, तो ये सारे रूब्रिक जब आप लगाएँगे तो आपके पास रेमेडी आती है RUTA. तो RUTA देने से इसका प्रॉब्लम चक्कर वक्कर इसके ठीक हो गए, ठीक है। तो अभी मेरे पास एक और ये घबराहट, घबराहट की बहुत बढ़िया रेमेडी है। मेरे पास एक केस है, पूरा केस शेयर करूँगा। उसको ना चार साल से पाल्पिटेशन हो रहा है, डॉक्टर एलोपैथिक डॉक्टर दवाई दे दे के थक गए, ठीक है, उसका पाल्पिटेशन सेटल नहीं कर पाए। तो ये हमको क्या होता है, लेकिन हमको ना ये समझना होता है उस लेडी का क्या था कि उसको ना उसकी देवरानी है, जेठानी है, तो ये जेठानी है, देवरानी कड़क है, कुछ भी बात कर जाती है, काम नहीं करती है, मुंह फट है, कुछ भी बोल जाती है, बट ये जवाब नहीं देती पलट के। क्यों? क्योंकि मैं कुछ बोलूँगी तो झगड़ा हो जाएगा, घर का माहौल ख़राब हो जाएगा। तो ये घर, घर का माहौल ख़राब पसंद नहीं करती है, इसलिए ये हार्मोनी डिज़ायर फॉर की रेमेडी है। तो ये घर में झगड़े वगड़े ना हो, ये हमेशा चाहती है। तो क्वारलिंग एवर्जन, झगड़े नहीं चाहती है, साथ में हारमोनी बनी रहे, ठीक है। एक और रूब्रिक और था, अब उसका भी यही रूब्रिक था, एंजाइटी डार्क, कि समझ में नहीं आ रही पाल्पिटेशन क्यों हो रहा है, ठीक है। फियर will happen something, कुछ भी हो जाएगा, कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ा हुआ था उसका, तो उसको दिया था RUTA. Anxiety in the dark, fear will happen something, quarrelling aversion, harmony desire, ठीक है। तो कई जब इस तरीके से बड़ी फैमिली होती है, घर में कई सारे लोग होते हैं, तो ये पेशेंट क्या करता है, झगड़े से बचना चाहता है, क्योंकि झगड़ा होगा, दो बातें होंगी, माहौल ख़राब हो जाएगा घर का। तो ये हार्मोनी डिजायर की रेमेडी है। एक बहुत बढ़िया रूब्रिक है इसका, एंजाइटी पेन फ्रॉम, कुछ भी तकलीफ होती है तो ये रेमेडी को बहुत टेंशन होता है कि क्या पता ये दर्द क्यों हो रहा है ऐसा।
तो एंजाइटी पेन फ्रॉम भी RUTA का बहुत इंटरेस्टिंग रूब्रिक है। RUTA का मैंने एक इनफर्टिलिटी का केस मैंने आपको शेयर किया था। उसको उसको दर्द की वजह से टेंशन होता था, उसको बायलैटरल ब्रेस्ट में पेन था, उसको समझ में नहीं आ रहा था कि दर्द क्यों हो रहा है, ठीक है। तो ये है एंजाइटी पेन फ्रॉम। और मैं कोई भी सवाल पूछता था उसको बहुत ज़ोर से हंसी आती थी, ठीक है। तो आपको ऐसा नहीं कि बेलाडोना हो, बेलाडोना लगेगा, मुझे लगा था बेलाडोना, है ना। फिर बाद में समझा यार कि ये उसको ना मेरे जो सवाल हैं मजाकिया लगते हैं, है ना। तो देखो आप, यहाँ से मैंने उसको RUTA दिया था, ल्यूडिक्रस थिंग सीम्स टू। देखो आप एक रूब्रिक होगा, लाफिंग ल्यूडिक्रस एवरीथिंग सीम्स, ठीक है। बहुत कम रेमेडी है उसमें जिसमें RUTA एक रेमेडी है। तो इस तरीके से उस पेशेंट को RUTA दिया गया था और बहुत बढ़िया काम हुआ था। तो RUTA आज के ज़माने की बहुत इंटरेस्टिंग रेमेडी है। हमने RUTA को स्प्रेन में यूज़ किया है, बट माइंड मेथड के थ्रू आप इसको बहुत बहुत यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग रेमेडी है ये RUTA आपकी क्लिनिक पे। तो इसमें बहुत इंटरेस्टिंग रूब्रिक हैं, ठीक है। तो कई बार ये अपने डर को छुपाती है, ठीक है, एग्जैक्टली बता नहीं पाती है, तो ये अफेक्टेशन की रेमेडी है, ठीक है। एंजाइटी डार्क बताया आपको, light desire, anxiety in the dark light desire, तो ये फास्फोरस, कैल्केरिया, इस तरीके के जो रेमेडी है ना, स्ट्रामोनियम, तो ये आप कंफ्यूज हो सकते हैं। बट इसमें बहुत इंटरेस्टिंग रूब्रिक है एक ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव रीजनेबल, तो वो रीजन के थ्रू बात करती है आपसे, ठीक है। और क्वाइट वांट टू बी, तो इसको कोई भी समस्याएं होती हैं तो बस आराम मिल जाए, शांति मिल जाए इस तकलीफ से, तो क्वाइट वांट टू बी, है ना। सेंसिटिव टू म्यूजिक, इसको म्यूजिक पसंद नहीं होता, शोरगुल पसंद नहीं होता, तो ये क्या करती है, मुझे शांति से छोड़ दो, हल्ला गुल्ला मत करो, ठीक है। इवन नॉइज से भी इसको प्रॉब्लम होता है, म्यूजिक से प्रॉब्लम होता है, तो इसलिए वो शांति चाहिए, क्वाइट वांट टू बी, है ना। तो ये इस तरीके का रेमेडी है RUTA. तो एक केस और है RUTA का, बहुत बढ़िया केस है। देखो आप, कई बार ये बहुत इंपॉर्टेंट रूब्रिक है इसका और बहुत इंपॉर्टेंट मॉडलिटीज़ होती है, है ना। तो देखो आप, एक पेशेंट है ना, कई बार ये आप घुटने में, कमर दर्द में, सियाटिका में, इस तरीके के प्रॉब्लम्स में, मस्कुलो स्केलेटल जो प्रॉब्लम्स है ना, वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं। तो एक पेशेंट था, 45 ईयर ओल्ड मेल पेशेंट, उसको घुटने में तकलीफ थी, घुटने में ना उसको साइनोवाइटिस हो गया था।
और थोड़ा सा आर्थराइटिस भी डेवलप हो गया था। ठीक है तो उस, वो क्या कहता है, चलने फिरने में डॉक्टर साहब उठने बैठने में बहुत दिक्कत आ रहा है। बहुत देर तक बैठे रहो तो खड़े नहीं हो पाते, खड़े खड़े बहुत देर तक बैठ नहीं पाते। तो मैंने कहा, और? तो इससे क्या टेंशन है? है ना? तो बस बोला, दिक्कत यही है, बहुत दिक्कत होती है काम करने में, उठने बैठने में बहुत दिक्कत होती है। तो मैंने कहा, इसको लेके मन में क्या आ रहा है? तो बोलता है कि यही डर लगता है कहीं ये पूरे से ना जाम हो जाएँ घुटने, है ना? चल फिर ना पाऊँ मैं कहीं। तो मैंने कहा, और? तो बोलता है कि डॉक्टर साहब जाँच वाँच तो करा लिया है, वो आ रहा है, लेकिन उसमें कुछ खास मिला नहीं जाँच में। पर मुझे यही लगता है सूजन क्यों आ रही है। ऑर्थोपेडिक डॉक्टर को दिखा दिया, इवन इंजेक्शन भी लगा दिए, है ना? आ, वो जो साइनोवियल फ्लूइड को आ, निकालने के लिए इंजेक्शन भी लगा दिया, तो वो सब करा लिया, फिर भी वो ठीक नहीं हो रहा है। समझ में नहीं आ रहा है ये हो क्यों रहा है। तो मैंने कहा आपको आराम कैसे मिलता है? तो बोलता चलते फिरते रहो तो आराम मिलता है, और मैं कोशिश करता हूँ कि चलता फिर चलता फिरता रहूँ। ठीक है। और उसने दो तीन बार पूछा कि डॉक्टर साहब ये ठीक क्यों नहीं हो रहा है, क्या कोई बड़ी समस्या है क्या, ठीक तो हो जाएगा ना? तो अभी देखो आप, ये सिंपल सा रूब्रिक लिया, walk walking ameliorates anxiety in the dark, light desire for, fear arrested of being, delusion arrested about to, ये सारे रूब्रिक लगा करके उसको फिर से RUTA दिया गया था। तो RUTA एक इंटरेस्टिंग रेमेडी है, कई बार सियाटिका के पेन में आप यूज़ कर सकते हैं, ऑस्टियोआर्थराइटिस के पेन में, बैक एक में, मैंने कई सारे पेशेंट्स में ना बहुत दिक्कत होती है डॉक्टर साहब, बहुत दिक्कत होती है उठने बैठने में। तो डिल्यूजन हिंडर्ड मतलब जो, जो उसका जो फ्लो है काम का वो रुक रहा है, वो अटक रहा है, है ना, उसकी स्पीड बराबर उसको नहीं मिल रही। So this is delusion hindered, fear arrested of being, उसको डर लगता है कि कहीं ये पूरी तरीके से मैं जाम ना हो जाऊं, पूरी तरीके से बिस्तर ना पकड़ लूं मैं। इस तरीके से आप RUTA को यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग रेमेडी है। तो it was little about Ruta along with Ruta cases. Thank you for watching. जो भी स्टूडेंट्स लर्न करना चाहते हैं homoeopathy को, specially mind method, so they can contact me. Thank you, thanks for watching.